और लोगों को ऐसी हरकत करते हुए शर्म कैसे नहीं आती है? यार ये हरकत मैं करता ना, मेरे तक को शर्म आ जाती और मैं तो फिर भी एक बहुत ढीठ इंसान हूँ। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिना न्यू गलत सीन से भरे पड़े हद से ज़्यादा, हद से ज़्यादा गलत सीन से भरे पड़े PUBG mobile game play video में। इस मैच में तुम्हारा भाई ज़मीन के अंदर पानी में चला जाता है। अजीब सा सुनने में लग रहा होगा, लेकिन यार यही सीन होते हैं। आगे जाके होंगे गलत सीन पूरा दबा के, लेकिन फ़िलहाल यार नोवो आ रखा हूँ। और देखो हर मैच में बाकी बंदे नहीं चाहते कि मैं तीस से ज्यादा किल करूँ, इस मैच में पबजी और इंटरनेट दोनों नहीं चाहते। और कभी-कभी मैं नहीं समझ पाता हूं कि ऐसी जगह पे मैं आता ही क्यों हूं,
बात कर ले उससे बात करता हूँ।
क्योंकि इस जगह पे सिर्फ और सिर्फ गिन चुन के दो बंदे आते हैं। यार मजाक चल रहा है क्या? बिल्कुल पास था ये प्लेन के, उसके बावजूद सिर्फ दो बंदे आए। और ये दोनों के दोनों बंदे यार ऐसे ही बिल्कुल हलवे की तरह यहीं पे ठिल जाते हैं। पता है इसकी वजह से क्या दिक्कत आती है? वीडियो 20 मिनट की करने के लिए बहुत बकवास करनी पड़ती है। और जैसा कि मैंने बोला यार पिछली 250 वीडियो लगभग 20 मिनट की है, अब अगली नहीं होगी तो अजीब सा हो जाएगा। खैर यहाँ से मैं जाता हूँ सीधा गाड़ी की तरफ, क्योंकि यहाँ पे बंदे नहीं आए इसका मतलब कहीं ना कहीं कोई ना कोई कोने में ये बैठे हैं जाके, और मैं नहीं चाहता यार ये आपस में लड़ के ठिल जाएं। तो यहाँ से मैं गाड़ी उठाता हूँ और सीधा पहुंचूंगा मिलिट्री रैली। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं बैटल्स विन वेबसाइट की। तो इस वेबसाइट की मदद से आप कई सारे पबजी के टूर्नामेंट खेल सकते हो और पैसे अर्न कर सकते हो। और इसमें time to time free tournaments भी होते हैं और यार एंट्री फीस बहुत कम होती है और विनिंग प्राइस काफ़ी ज़्यादा होता है उससे कंपेयर्ड। और इसमें जीते हुए पैसे आप आराम से पेटीएम के थ्रू विड्रॉ भी कर सकते हो। और इसमें रेफर एंड अर्न भी है, तो आप अपने दोस्तों को इनवाइट करके भी पैसे अर्न कर सकते हो। तो इस प्लेटफॉर्म को जरूर ट्राई करना, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। और यहाँ पे ना बंदे दबा के होते हैं। प्लेन पाथ कई मीटर दूर था, किलोमीटर दूर था यहाँ से। बंदे यार मैंने सोचा नहीं था आएंगे यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे 8-10 बंदे पहुंचे पड़े हैं और यहीं कहीं भटके जा रहे हैं इस घर के आसपास। अब मैं यहाँ ओपन में रुकता हूँ और एक बंदा इसी घर के ऊपर बैठा पड़ा है, तो उसका पीछा करते करते मैं भी ऊपर पहुंच जाता हूँ। और लोगों को ऐसी हरकत करते हुए शर्म कैसे नहीं आती है? यार ये हरकत मैं करता ना, मेरे तक को शर्म आ जाती, और मैं तो फिर भी एक बहुत ढीठ इंसान हूं।
और इधर एक ही टीम में तरह तरह के बंदे भरे पड़े हैं। एक ऐसा बंदा जो दूसरों की गाड़ी चुरा के भगने की कोशिश करता है अपनी टीम को छोड़ के। फिर आते हैं ये लोग जो यार उसको बचाने के लिए भगते हुए ओपन से रस करते हैं। यार सोचो वो भग जाता और ये तीनों ठिल जाते। यार मैं होता ना इन तीनों की जगह, मैं खेलना छोड़ देता, उसकी पेटी बनाता अगले मैच में जाके, उसके बाद खेलना छोड़ता उसके साथ। खैर यहाँ पे मेरे को लगता है कि यार चार ही बंदे होंगे, मिलिट्री साफ हो चुका है क्योंकि ये काफी दूर था, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पे और भी बंदे बैठे पड़े हैं। ये वाला बॉट था, आगे से बंदे रस रूस कर चुके हैं, गाड़ी तक पहुँच चुके हैं। अब गोलियाँ गाड़ी पे लगती है, लेकिन यार दर्द ना मेरे दिल पे हो रहा था। अपनी गाड़ी फोड़ते समय बहुत दुख होता है, बहुत ज्यादा दुख होता है। खैर गाड़ी भी फट गई, बंदा भी नहीं ठेला, तो यार दुख दो गुना बढ़ चुका था। और अब रस भी करेंगे ये।
हाँ मैं
और इस नेट से मेरे टीममेट को ठिल जाना चाहिए था, न जाने कैसे अभी तक जिंदा है। और यहाँ पे अब अंधा रस होने वाला है।
ठीक है।
अब मैं नीचे की तरफ जाता हूँ पूरी चौड़ में। मैंने बोला यार एक दो बंदे मैं पहले ही पकड़ चुका हूँ, इनको भी पकड़ लूँगा। नीचे गया, दो दो तीन तीन बंदे सीढ़ी में खड़े हो रखे हैं और यार दबा की गोली चलाई उनने, लेकिन मैं उनके काफी बंदे पहले ही नॉक कर चुका हूँ और एक आध की तो पेटी भी बना दी। इसका मतलब यार मेरे को रिवाइव और हीलिंग पेलने का पूरा मौका मिल चुका है। मेरे को सही में लग रहा था यार ज्यादा से ज्यादा दो बंदे होंगे, एक गाड़ी वाला और एक जो नीचे था पहले से। ये तो पूरी टोली होती है, पूरे के पूरे चार बंदे, और अभी वो चार से दो हो चुके हैं। तो यार यही टाइम है, पकड़ना पड़ेगा इन लोग को। और ये बंदा मेरे ख्याल से यार कहीं से चढ़ने की कोशिश कर रहा था, आईक्यू लगा रहे थे भाई, तो मैं भी लगाता हूं।
एक और है वहीं पे तेरे साथ।
और ये बंदा दरवाजे के पीछे न जाने कब आ जाता है। आधे सेकंड के लिए, मैं सिर्फ आधे सेकंड के लिए दूर हुआ दरवाजे से, भाई दरवाजे के पीछे छुप गए। यार अब मैं समझ पा रहा हूं कि कैसे ये लोग आंखों के सामने गायब हो जाते हैं, यहीं कहीं कोने खोपचे में छुपे रहते हैं और मैं ढूंढ नहीं पाता। खैर अभी मैं काफी खुश होता हूं, मैंने बोला सही है यार, आठ किल भी मिल गए, बढ़िया किल हो चुके हैं और बंदे भी काफी जिंदा है। हर किसी को पकड़ के पेलूंगा मस्त से, तीस किल गेम प्ले बनाऊंगा। और फिर यार ये हो जाता है मेरे साथ। और जिंदगी में और क्या चाहिए होता है, बढ़िया से खेला, दो स्क्वाड निपटाए, बड़ी मुश्किल से भागम भाग करके दस किल जीतने हो गए थे। उसके बाद आपका नेट धोखा दे दे, और क्या चाहिए जिंदगी में। मैं बताता हूं क्या चाहिए, पानी के अंदर घुसना, वो भी ऐसी जगह पे जहां पे पानी नहीं है, जहां पे नदी ही नहीं है, वहां पे पानी के अंदर घुसना। देख रहे हो सीढ़ियां दिखाई दे रही है तुम्हारे भाई को, यार मैं क्या ही बोलूं। खैर जैसे तैसे करके नेट वापस आ जाता है, लेकिन सीन क्या होता है यार, नेट वापस आता है, पिंग भी बढ़िया दिख रही होती है, हरी पीली दिख रही होती है, लेकिन सच्चाई कुछ और ही होती है। गन निकालने के लिए चार पांच बार, पांच छह बार दबाना पड़ता है मेरे को स्क्रीन पे, तब जाके गन हाथ में आती है। लेकिन यार हम रुकने वालों में से नहीं थे, और वैसे भी अब तो काफी टाइम बर्बाद हो चुका था। नेट खोलते बंद करते यार बहुत टाइम बर्बाद हुआ। तो जहां पे भी करना है अंधा रस करना होगा, ओपन में गाड़ी रोक के पेटियां बनानी होगी, तभी बनेगा गेम प्ले। और यहां गाड़ी रोक के मैं समझ जाता हूं कुछ नहीं होने वाला, उधर से ठोक के रस करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं गाड़ी से उतरता हूं और उस बंदे को मैं वहीं पे पकड़ सकता था, लेकिन यार पहले गन नहीं बाहर आती, गन बाहर आती है गोली नहीं चलती, और जब गोली चलती है बंदा अंदर घुस जाता है। और यहाँ पे ये सांप चालाकी करके पीछे लेटा पड़ा है, मतलब अगर मैं ओपन में भगूं तो सांप पेलेगा और घर वाले बच जाएंगे। खैर सबसे पहले मैं सांप को ही पकड़ता हूं, और देखो यार क्या ही लैग होता है गेम।
और मैं जानना चाहता हूं कि ये वाला नशा ये कैसे होता है, किस चीज से ये नशे होते हैं। बंदा खिड़की के अंदर आ गया, हवा में हवा में गुलाटियां पेल रहा है यार, बहुत ही खतरनाक। और देखो यार, देखने के लिए लेफ्ट में देखोगे हरी पिंग आ रही है, बिल्कुल मस्त, लेकिन गेम यार बिल्कुल भी बिल्कुल भी मस्त नहीं चल रहा है। ये ये छलावा, ये हरा पिंग दिखाना छलावा है। और देखो यार, मैं बेशरम इंसान हूं, मेरे को बहाने देने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस बार सही में सही में मैं बहाना नहीं दे रहा हूं। और मेरे को नहीं लगता यार कोई विश्वास करेगा। खैर आगे बढ़ते हैं, गाड़ी उठाता हूं मैं, सीधा पहुंचता हूं पोचंकी की तरफ, और यही पोचंकी के आगे ड्रॉप हुआ होता है और यार बंदे पहुंच रखे हैं बिल्कुल। और ऊपर चल रही है दबा के लड़ाइयां। मैं आता हूं गाड़ी लेके, मैं देखता हूं यार ए डब्ल्यू एम पड़ी है मेरे पे और बंदे भी ऊपर ही हैं, बिल्कुल आराम से पेल सकता हूं मैं, लेकिन पेल नहीं पाता। और यहां मैं समझ जाता हूं कि यार स्नाइपिंग अपने बस की नहीं है, कद्दू लेने गया है डब्ल्यू एम, ग्रोजा से काम चलाना पड़ेगा। तो मैं ग्रोजा उठाता हूं और चढ़ जाता हूं पहाड़ पे।
हाँ, और देगा इसके।
और काफी दिनों बाद ऐसी हरकत हो रही है कि यार मैं नशे में नहीं हूं, मैं ढंग से खेल रहा हूं, बिल्कुल मजे से, दिमाग से, लेकिन यार मेरा गेम पूरे नशे दे रहा है। ये बंदा गाड़ी के आगे आता है, उसके बाद वहां से गायब, भाई गाड़ी के पीछे अचानक से। अब मेरे को लगता है यार पहले कि उसका लैग हो रहा होगा, फिर याद आता है यार नेट तो मेरा नशे दे रहा था, तो मैं ही लैग हो रहा होता हूँ। और इसके अभी दो बंदे और जिंदा हैं, ऊपर पहाड़ पे बैठे पड़े हैं। और पहाड़ पे बैठे बंदों को परेशान करने के लिए कोई डीपी पटका रहा है, तो यार जल्दी जाना पड़ेगा, नहीं तो किल चोरी हो जाएगी। और आखिरकार जाके कम से कम गोली तो लगती है, नहीं तो यार ऐसे ही मेरी स्नाइपिंग सस्ती है, उसके ऊपर से नेट धोखा दे रहा है, बंदे को गोली लग गई वही बड़ी बात है।
ना गाड़ी आनी उनकी गाड़ी में चलेंगे क्या?
और यहाँ पे अगर मैं थोड़ा सा भी लेट होता ना यार, वो डीपी वाला बंदा मेरे ख्याल से दोनों किल ले जाता। एक पहले से नॉक पड़ा था और एक रिवाइव रिवाइव खेल लेते भाई, दोनों की किल ले जाता वो। खैर यहाँ पे सबकी पेटी बन गई है। मैं बोलता हूँ ठीक है यार, गन भी मिल गई, बढ़िया गन भी पड़ी है जिंदगी में, किल भी मिल चुकी है, अब थोड़ा आराम से खेल सकते हैं। लेकिन फिर से दिमाग में लालच आ जाती है। मैं देखता हूँ यार 21 किल हो चुकी है, क्यों ना 30 कर दी जाए। और सही बता रहा हूँ, 30 किल जब होती है ना, मैं 40 के पीछे भगने लगता हूँ। और ये जो गाड़ी का हम पीछा कर रहे हैं ना यार, ये पीछा बहुत बहुत भारी पड़ सकता था। देखो क्या सीन होंगे आगे।
होल्ड
और ये बंदा अगर थोड़ा सा भी आगे भग जाता यार, हमें इसे पकड़ना नामुमकिन टाइप चीजें हो जाती, क्योंकि देखो गाड़ी में पेट्रोल खाली हो चुका है। अब सीन क्या है, ये जगह है जोन के बाहर। मैं बोलता हूँ यार कौन ही होगा इधर पे, मैं चौड़ में भगने लगता हूँ और यार जोश में बेहोशी खो बैठता हूँ।
कैसा मिला ठीक है क्या? ठीक है। ओ भाई साहब।
अब आप सोच रहे होगे यार कि मैं कर क्या रहा था यहाँ पे, मैंने गोली पहले ही क्यों नहीं चलाई। तो देखो सीन क्या होता है, गर्मी बहुत बढ़ चुकी है और यार स्क्रीन पे पाउडर ना पेलो ना जब तक काम नहीं करती ठीक से, तो मैं चौड़ में भगता हुआ छोड़ के पाउडर पेल रहा हूँ स्क्रीन पे, गोली की आवाज आती है। मैं बोलता हूँ यार अपने टीममेट को भाई क्यों डरा रहे हो। फिर मैं सामने देखता हूँ और असली डर सामने देखने में दिखाई देता है, सामने सांप लेटा पड़ा है। खैर जैसे तैसे करके पेल जाता हूं मैं उसे और अपन लोग वहां से गाड़ी उठा के इधर पोचंकी की तरफ आते हैं। और देखो यार स्क्वाड हाउस इस समय पे खाली हो, मैं मान ही नहीं सकता, बंदे बैठे पड़े हैं वहां पे। और मेरे ख्याल से ये आखिरी हेडशॉट है इस गेम का, क्योंकि इसके आगे जाके ना स्नाइपर क्या यार स्प्रे वगैरह देना वो भी दिक्कतदायक हो जाता है। खैर दिक्कत चाहे कितनी भी हो, रस तो करना ही पड़ेगा और दिक्कतें अभी और भी बढ़ जाएंगी।
और ये लोग अपनी ज़िंदगी भर की नेट की सारी जमा पूंजी सीढ़ियों में पेल देते हैं। मतलब यार 30 मिनट से जो भी नेट उठाए, सारे यही आधे मिनट के अंदर खाली कर दिए बिल्कुल। और देखो यार, अब तो ऊपर जाने में भी फट रही है। क्या पता कितने नेट उठा रखे हों, अभी भी फट रहे नेट। तो मैं यहीं थोड़ी देर और इंतज़ार करता हूँ, फिर जाएँगे ऊपर।
कूद गया। हाँ।
अब गोलियाँ अंदर से भी चल रही है और बाहर से भी चल रही है। और जहाँ तक मेरे को पता है यार, हम पे नहीं चला रहा है कोई, यानी कि दो टीम के बंदे हैं यहाँ पे। और यहाँ पे मेरी ज़िंदगी बीत गई नेट फटने का इंतज़ार करते करते। और यार इन लोगों के नेट खत्म ही नहीं हो रहे हैं। वहाँ ऊपर पे भाई पे हेलमेट नहीं है, लेकिन भाई पीक करके नेट बराबर कर रहे हैं ऊपर से।
फील कर रहा हूँ।
और जब मेरे को लगता है कि यार आखिरकार सारे नेट खत्म हो गए, तब एक नेट सोफे में फटता है। और यहाँ पे पता चलता है कि यार मैं गलत था, वो आखिरी हेडशॉट नहीं था मेरा, अभी एक और शॉट बाकी है।
ये इधर अपने पेड़ में नाइस। आगे ऊपर आ गया से।
और यार मैं वहाँ भगने में शर्म की बात कर रहा था, इन भाई को देखो, बेशरम बेहया लेटा पड़ा है छत पे। हम यहाँ पे कितने देर से खड़े हैं, बंदे ने एक गोली नहीं चलाई हम पे। और जब यार लड़ाई खत्म हो गई, हमको पकड़ लिया।
यहाँ पर टीवी।
बे यार।
अब आप इसे बहाना समझ सकते हो, लेकिन यार सही में मेरे को पता तक नहीं चला कि क्या सीन हो गया। मैं हीलिंग दबा रहा हूं, गन निकल रही है, मैं गन निकालने की कोशिश कर रहा हूं यार, बंदा कोल्ड ड्रिंक पी रहा है यार, बहुत ही बढ़िया। और उसके ऊपर से यार उसके फुट स्टेप मेरे को आए तक नहीं, वो कब भगते हुए आया, कब मेरे पीछे कूद गया, कुछ भी पता नहीं चला। अब आप सोच रहे होगे यार मैं बहाना दे रहा हूं, लेकिन सही में बहुत अजीब गेम चल रहा था। और यार जब किस्मत में तीस किल नहीं लिखी हो ना तो तीस किल होती नहीं है, लेकिन टेंशन मत लो, आने वाले कुछ दिन में तीस से कई ज्यादा कई ज्यादा किल होने वाले हैं। इंतजार करो, बस सब्सक्राइब पेल दो। खैर आज के वीडियो में इतने भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते वहां पे जो पानी के अंदर गया था ना, नदी न होते हुए यार, वो गलत सीन के लिए और मेरे ये सस्ते हेडशॉट वगैरह के लिए और इस कैंपर बंदे के लिए जो ऊपर लेटा पड़ा है यार, लाइक ठोकना मत भूलना। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे गलत सीन वाले गेम प्ले जिस पे यार बहाना देते देते चिकन हो जाता है, इस बार नहीं हुआ, और सस्ती कमेंट्री के लिए। और हाँ भाई लोग, तुम्हारा भाई डेली रात के टाइम नोनो लाइफ पे लाइव स्ट्रीम वगैरह करता है नौ बजे से, तो यार वहां पे भाई को फॉलो करना मत भूलना। बहुत ही जल्द मोबाइल फोन और यूसी के गिव अवे होने वाले हैं। नोनो लाइफ की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होगी, थोड़ा नीचे की तरफ, बस डाउनलोड करो, भाई का नाम सर्च करो और फॉलो पेल दो। और यार अगर आप उन लोगों का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल फॉलो करना चाहते हो, सब्सक्राइब करना चाहते हो, तो उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होगी, वो भी नीचे की तरफ। वहां पे हाईलाइट्स मिलेंगे आपको मेरे और बाकी यूट्यूबर्स के, तो वहां पे आप उन्हें फॉलो कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, और जाते जाते वो PUBG टूर्नामेंट ऐप चेकआउट करना मत भूलना, टूर्नामेंट खेलो और जीत के पैसे अर्न करो, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।